जल शक्ति मंत्री हैं, इस समय भी बाहर लखनऊ में बहुत झमाझम बारिश हो रही है और बारिश इतनी ज्यादा हो रही है कि प्रयाग, जहां से आप आते हैं प्रतापगढ़, प्रयागराज, उस पूरे इलाके को ले ले, झांसी के पूरे इलाके को ले ले, फ्लड के मारे लोगों का बुरा हाल है। वहां पर जो, जो स्थितियां पैदा हुई हैं वो यकीनन बहुत भयावह हैं।
देखिए,
इसको कंट्रोल कर पाने में क्या आपकी सरकार, आपका मंत्रालय नाकाम रहा है?
मैं
क्योंकि पूरा पानी भरा हुआ है इस वक्त भी वहां पर।
बहुत बहुत अच्छी बात आपने बताई है। पूरे उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से फ्लड कंट्रोल हुआ पिछले पांच चार सालों में, पूरे भारत के अंदर एक केस स्टडी बन गया है। अभी भारत सरकार के मंत्री आदरणीय गजेंद्र सिंह शेखावत जी आए थे, उन्होंने देख करके आश्चर्य व्यक्त किया। आपको मैं जानकारी के लिए बताना चाहता हूं और आपको गूगल पे मिल जाएगा, 2015 और 16 में उत्तर प्रदेश में 15 लाख हेक्टेयर जमीन बाढ़ से प्रभावित हुई थी और वही उत्तर प्रदेश हमारा आज की तारीख में 2020-19 में 12,000 हेक्टेयर जमीन हमारी प्रभावित हुई। हम लोगों ने 170 परियोजनाओं को पूर्ण किया, 242 परियोजनाओं का लोकार्पण किया। पूरे उत्तर प्रदेश में ड्रेजिंग करके, चैनलाइज करके हमने धारा को परिवर्तित किया। अभिनव प्रयोग उत्तर प्रदेश ने किया। और आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं, जब मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, आसाम, बिहार में तबाही थी बाढ़ से, तो मेरा उत्तर प्रदेश पूरी तरीके से सुरक्षित था और आज भी मेरा उत्तर प्रदेश पूरी तरीके से सुरक्षित है। 2020 में, 2019 में एक भी जनहानि, धनहानि, पशुहानि, किसी प्रकार की कोई हानि नहीं हुई, कोई कटाव नहीं हुआ। और जिस बाढ़ की बात आप कर रहे हैं कि पानी भरा हुआ है, कल चार दिन से मध्य प्रदेश और राजस्थान में जिस तरीके की बरसात हुई और कोटा बैराज और दतिया से जो पानी छोड़ा गया, उसके कारण से चंबल और बेतवा का जलस्तर बढ़ा है। पानी कहीं नहीं भरा है, जलस्तर बढ़ा, खतरे के निशान से नदियां ऊपर बही, कहीं नहीं।
सड़कों पर पानी भरा हुआ है, लोगों की गाड़ियां यूं मोटरसाइकिल बहता हुआ चला जा रहा है, लोग पकड़ने जा रहे हैं तो वो खुद बहते हुए चले जा रहे हैं।
मैं आपको देखिए, देखिए सड़कों का पानी एक अलग सब्जेक्ट,
ये झांसी की तस्वीर है,
नहीं, कहीं नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में ऐसा कहीं नहीं है।
हमने दिखाया है सर, हमने दिखाया है।
पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे उत्तर प्रदेश में मैं बाढ़ का काम देखता हूं, मैं पूरे दावे के साथ आपके इस चैनल पे कह सकता हूं। और कोई भी व्यक्ति पीलीभीत, लखीमपुर, सीतापुर, हरदोई, गोंडा, बलरामपुर, बहराइच और हमारे संत कबीर नगर, बस्ती, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, महाराजगंज होते हुए बलिया तक पहुंच करके देख ले, पूरा तराई बेल्ट। बाढ़ की सबसे बड़ी समस्या जो आती है उसका मुख्य कारण है नेपाल का पानी, उसका मुख्य कारण है उत्तराखंड का पानी, उसका मुख्य कारण है राजस्थान का पानी, उसका मुख्य कारण है मध्य प्रदेश का पानी। उसके बावजूद भी हम लोगों ने इतना ऐतिहासिक काम किया है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरे भारत में बताना चाहता हूं, आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो बाढ़ का पैसा अप्रैल और मई में मिलता था और उसका जब हम लोग टेंडर करते थे तब तक पता चला कि पानी आ गया, बरस गया और बाढ़ का पैसा सब बह गया। पहली बार उत्तर प्रदेश में वह पैसा जनवरी महीने में आदरणीय मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, देने का काम किया, जिसके कारण से मानसून से पहले हम लोगों ने सारे काम को पूरा किया। आज शांति से लोग अपने घरों में सो पा रहे हैं और किसी प्रकार की कोई हानि, कोई कटाव कहीं पर नहीं है। जबकि यहीं बगल में हमारा बिहार है, बिहार में किस तरीके से पिछली बार भी देखा, अब की बार भी देखा, लेकिन आज भी मेरा उत्तर प्रदेश पूरी तरीके से सुरक्षित है।
अब आप।